कामयाब होने के लिए कई बार हमें जो है उसी में शुरुआत करनी पड़ती है, भले तैयारी पूरी ना हो, क्योंकि यह इंतजार करने से काफी बेहतर है। ठीक है, और ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आप एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते। अगर आपके अंदर विश्वास है तो आप बिना कोचिंग सेंटर तक पहुंचे भी आप एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। आज के डेट में तो इतना सारा सुविधा मिल गया है कि अगर पैसा बहुत ज्यादा नहीं भी है फिर भी आप एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। लेकिन हाँ, उसके लिए जज्बा बहुत जरूरी है, वो आपके अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए कि एग्जाम हम भी क्रैक कर सकते हैं। ठीक है, क्लास को स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा का पूरा pdf success key98.in से डाउनलोड कर लीजिएगा और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट आप लोग सक्सेस की 98 से दे सकते हैं। और एक बात मैं आप सभी को बोल दूं, हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर कर आप एप्लीकेशन के ऊपर भी मॉक टेस्ट दे सकते हैं किसी भी एग्जाम का, बैंक, Railway, एसएससी या इंश्योरेंस। और आज कवर करने वाले हैं, उसके पहले अपने क्लास का टाइमिंग देख लीजिए। ए टू जेड आपका क्लास चलने वाला है, बस एक क्लास छोड़कर जो रात को 8 बजे है, जीके वाला क्लास छोड़कर, क्योंकि सर का तबीयत कल ही से, सर को रात को फीवर है। बाकी जितने क्लास भी है वो आपका सारा क्लास आज चलने वाला है। ठीक है, और आज कवर करने वाले हैं 10 अक्टूबर के important current affair कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न हमारे सामने है वाइल्ड लाइफ वीक 2019 का विषय यानी थीम क्या था यह आपको बताना है, जिसे 2 से 8 अक्टूबर 2019 में मनाया गया है। यानी जो वाइल्ड लाइफ वीक है वो कब से कब तक सेलिब्रेट किया गया है, तो वो किया गया है आपका 2 से 8 अक्टूबर तक। विषय क्या था 19 का, ये आपको बताना है। तो इस बार का जो थीम था 2019 का वो था पानी के नीचे जीवन लोगों और ग्रह के लिए। Option number B, life below water for people and planet. ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, क्वेश्चन ये है, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा घोषित गंगा आमंत्रण अभियान एक कैसा कार्यक्रम है, ये किस टाइप का कार्यक्रम है ये आपको बताना है। तो ये एक राफ्टिंग कार्यक्रम है। अब आपको मैं बता दूं ये राफ्टिंग होता क्या है, इसीलिए मैं आप सभी के सामने एक फोटो लगाया, इसी को बोलते हैं आप लोग, इसी को बोला जाता है आपको क्या, राफ्टिंग। और एक बात मैं आपको बता दूं कि जो नया मंत्रालय बना है, बना है जल शक्ति, उसके मिनिस्टर कौन है, तो गजेंद्र सिंह शेखावत, नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछेगा। ठीक है, और जो राफ्टिंग किया जाएगा टोटल 2500 किलोमीटर गंगा में किया जाएगा, यह भी याद रखिएगा। नमामि गंगे प्रोजेक्ट के अंदर है ये पूरा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा मौखिक स्वास्थ्य सूचना के लिए स्थापित डिजिटल प्लेटफॉर्म का नाम बताना है। और ये मैं बता दूं ये कौन सा प्लेटफॉर्म है, उसका डिजिटल प्लेटफॉर्म यानी उस डिजिटल प्लेटफॉर्म का नाम क्या है, तो उसका नाम है ई दांत सेवा, ऑप्शन नंबर बी। आपके मुंह में अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप यहां पर अपना चेकअप के लिए रजिस्ट्रेशन वगैरह करवा सकती है। जो भी आपको जानकारी लेना है, इंफॉर्मेशन लेना है, वो सब कुछ आपको इस प्लेटफॉर्म के ऊपर मिल जाएगा। ठीक है, चलो अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? आप फोटो में देख पा रहे होंगे वर्ल्ड पोस्ट डे, और यह मनाया जाता है आपका प्रति वर्ष 9 अक्टूबर को। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है और यह क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत ज्यादा क्वेश्चन है यहां पर, ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2019 में भारत का रैंक है क्या? तो जो इंडिया का रैंक है वो है आपका 68। क्या रैंक है? 68। और मैं आप सभी को एक बात बता दूं, आप सभी के माइंड में आ रहा होगा कि भैया टॉप पर तो आप आ, आ, इंडिया का जो रैंक है वो तो 68 है, लेकिन टॉप पर कौन है? तो जो टॉप पर है वो है आपका सिंगापुर। कौन है? सिंगापुर। और आज का आपका पहला प्रश्न सिंगापुर से ही निकल कर आ रहा है। आप सभी को कमेंट कर यह बताना है कि सिंगापुर के पीएम यानी सिंगापुर के प्रधानमंत्री का नाम क्या है, यह आपको कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला काम है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, आयुष्मान भारत पीएमजेएवाई योजना के जो आपका कार्यान्वयन को मजबूत करने के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने किस कंपनी के साथ सहयोग किया है, यह आपको बताना है। किस कंपनी के साथ कोलैबोरेट किया गया है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का यानी एनएचए का, तो गूगल के साथ जो है वो टाई अप किया गया है। किसका? आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। ठीक है, इसको बढ़ावा देने के लिए, इसको मजबूती प्रदान करने के लिए गूगल के साथ जो है वो टाई अप किया गया है, ताकि आप सभी को पता है गूगल वगैरह बहुत ऐड चलाते हैं, तो गूगल जो है वो बहुत अच्छे से प्रमोट कर पाए और इस स्कीम को, इस योजना को मजबूती प्रदान हो सके। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, यूनेस्को के गुडविल एम्बेसडर इंडिजिनियस पीपुल के लिए किसे बनाया गया है? इनमें से किसे भारतवंशी लोगों के लिए यूनेस्को सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? उनका नाम बताना है। और उनका नाम है आपका क्या? तो उनका नाम है आपका याल्तिजा अपेरिकियो। ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा बिल्कुल सही आंसर है। जो फोटो में देख पा रहे हैं वो यही है। और यूनेस्को का करे हेडक्वार्टर कहां पर है? तो पेरिस फ्रांस में है। और यूनेस्को का ही जो अध्यक्ष है, जो प्रेसिडेंट है, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका ऑड्रे अज़ोले। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, स्मार्ट सिटी होने के लिए आईएमडी स्मार्ट सिटी इंडेक्स 2019 में किस शहर ने टॉप किया है? और जो आप फोटो में जो शहर देख पा रहे हैं, जो टॉप पर है, वो शहर है आपका सिंगापुर। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, यह क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में 2019 Rakuten Japan open tennis championship के छियालीसवें संस्करण में पुरुषों का एंकल खिताब किसने जीता है? और जो फोटो में दिखाई दे रहे हैं आप सभी को पता है ये कौन है, नोवाक, सभी को पता है। ठीक है, इन्होंने ही खिताब जीता, स्टार प्लेयर है ये टेनिस के। अगला प्रश्न हमारे सामने है, चाइनीज ओपन 2019 महिलाओं के लिए तेईसवां संस्करण में महिला एंकल खिताब किसने जीता है? और ये जीता है आपका नवामी ओसाका ने, राइट। चलो अगला प्रश्न हमारे सामने है, हीरो वुमेन इंडियन ओपन 2019 का टूर्नामेंट किसने जीता है? और एक क्वेश्चन याद रखिएगा आप इससे, अगर एग्जाम में पूछ देता है हीरो वुमेन इंडियन ओपन जो है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है, तो ये जुड़ा हुआ है आपका गोल्फ से, ये आपको याद रखना है। आप फोटो में देख पा रहे होंगे गोल्फ, और ये जो जीती है इनका नाम है, ये ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली है, ऑस्ट्रेलिया, और इनका नाम है आपका क्रिस्टिने ओल्फ, क्रिस्टिने ओल्फ नाम है इनका, यही जो है इसकी विजेता रही है। अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे, यानी हर साल विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? और यह सेलिब्रेट किया जाता है आपका 10 अक्टूबर को। ठीक है, तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 10 अक्टूबर का। इसका पूरा का पूरा pdf जाकर सक्सेस की 98.in से डाउनलोड कर लीजिएगा, और किस हमारा एप्लीकेशन सक्सेस की 98 का डाउनलोड कर कर आप किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं। ठीक है, सो जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का भी ख्याल रखिएगा। ठीक है, चलिए।